हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे हो गए। तो गाइस मेरा नाम है समीर खान और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel technical mind support. तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Realme Narzo 30a के अंदर हम किस प्रकार से अपनी हॉटस्पॉट्स की जो सेटिंग्स रहती हैं, यानी कि हम अपना जो वाईफाई शेयर करते हैं किसी भी पर्सन को, उसको हम कैसे कस्टम कर सकते हैं। क्या हमको 10 एम बी शेयर करनी है तो हम 10 एम बी देंगे उस बंदे को, या फिर 500 एम बी हमको शेयर करनी है केवल, उसके बाद हमको और डाटा शेयर नहीं करना, तो वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और बाकी गाइज आपके फ़ोन के अंदर काफ़ी सारे डिवाइस कनेक्ट नहीं होते होंगे, तो कंप्लीट सॉल्यूशन इस वीडियो में रहने वाला है आपके लिए, तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहेगा। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सिंपल सा यहाँ पे आपको गाइज देखेंगे आपको सेटिंग का एक बटन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अदर वायरलेस कनेक्शन, इस पर क्लिक कर लेना है। या तो एक ये तरीका रहता है पर्सनल हॉटस्पॉट का जो ऑप्शन देखेंगे आप यहाँ पे जाने का, ठीक है, सिंपल सा ये तरीका रहेगा। तो पर्सनल हॉटस्पॉट के अंदर जाने का, सेटिंग में से जाने के बाद, या फिर आप अपने नोटिफिकेशन पैनल पर जाएंगे और यहाँ पे कहीं आपको एक हॉटस्पॉट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन हमको यहाँ देखने को मिल जाता है। सिंपल सा हम इस पर क्लिक करते हैं, प्रेस एंड होल्ड रखूँगा मैं और इसके अंदर हम पहुँच जाते हैं। ओके गाइज, तो पर्सनल हॉटस्पॉट्स के अंदर हम यहाँ पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका सबसे पहला ऑप्शन है पर्सनल हॉटस्पॉट, इसको आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। तो गाइज मैंने इसको यहाँ से इनेबल कर लिया। ओके, अब आप यहाँ पे देखेंगे गाइज तो पर्सनल Hotspot Settings आपको देखने को मिलेंगी। तो नेम Realme Narzo 30a, इस पर हम क्लिक करेंगे सिंपल सा। इसको आप नेम को कस्टम भी कर सकते हैं, यहाँ से एक्स वाई जेड हम कोई भी नेम डाल सकते हैं इसका। दूसरा गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो सिक्योरिटी का ऑप्शन है, आपको चाहे तो आप इसको नन कर सकते हैं, तो यहाँ से आपका कोई भी सिक्योरिटी नहीं रहेगा, कोई भी पासवर्ड नहीं पूछेगा आपसे, डायरेक्ट आप किसी भी फ़ोन के साथ अपना नेट शेयर कर पाएंगे। ओके, तो सिंपल सा यहाँ से हम इसको पासवर्ड पर रखेंगे और इसको यहाँ पासवर्ड भी हम बदल सकते हैं, ठीक है, जो भी हम पासवर्ड रखना चाहें। दूसरा गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको ए पी बैंड देखने को मिलेगा। अब ये ए पी बैंड क्या होता है और ये कैसे काम करता है पहले उसको समझ लेते हैं। सिंपल सा गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे इस पर और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ बैंड। ये दो प्रकार के बैंड होते हैं। एक जो है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड जो है लोअर एंड पे काम करता है, मतलब कुछ डिवाइसेस ऐसे रहते हैं जैसे कि मेरे पास ये लैपटॉप रखा है तो ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई सपोर्ट करता है, तो इसके लिए इस वाली सेटिंग्स पे रखना होगा। अगर आप इसको 5 गीगाहर्ट्ज़ बैंड पे रखेंगे तो ये वाला डिवाइस के अंदर, इस लैपटॉप के अंदर ये शो ही नहीं होगा और इसके अंदर हम कभी इसको कनेक्ट ही नहीं कर पाएंगे। तो आपको मेक श्योर करके four point two point four gigahertz पर रखना है अगर आपको सारे डिवाइसों के साथ कम्युनिकेशन करना है, ठीक है। और अगर आपके फ़ोन सारे हाई लेवल वाले हैं तो लेटेस्ट फ़ोन है तो आप 5 गीगाहर्ट्ज़ बैंड पर रखेंगे तो आपको अच्छी स्पीड प्रोवाइड कराई जाएगी। ओके गाइस, दूसरा आप यहाँ पे देखेंगे तो गाइस यहाँ पे सिंपल सा आप देखेंगे तो विजिबल टू अदर डिवाइस, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो चलिए गाइस यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको एक कनेक्शन मैनेजमेंट देखने को मिलेगा जो कि लिखा है वो आ रहा है यहाँ पे जीरो डिवाइस कनेक्टेड, इस पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ से आप देख पाएंगे आपके फ़ोन के अंदर कितने डिवाइसेस कनेक्ट हैं। किसी डिवाइस को अगर आपको ब्लैक लिस्ट में डालना है तो यहाँ से आप ब्लैक लिस्ट में डाल सकते हैं उसको, ठीक है। और मैक्सिमम आपको कितने कनेक्शन अलाउड रखने हैं, 10 रखने हैं या फिर 1 2 3 4, आप अपने हिसाब से कनेक्शन को अलाउड करा पाएंगे, कितने डिवाइस आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। ओके, डाटा रिस्ट्रिक्शन, जो आपकी डाटा रिस्ट्रिक्शन होती है, ठीक है, मतलब Data Limite बोल सकते हैं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है इसको क्या बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अपनी Data Limite आप सेट करके रख सकते हैं।
ठीक है, टेन जी बी और बाकी आप यहाँ पे देखेंगे तो दो सौ एम बी, दस एम बी भी आप यहाँ से मिनिमम रख सकते हैं। ओके गाइज, तो Data Limite भी आप इस फ़ोन के अंदर सेट करके रख सकते हैं। तो आई होप कि गाइज आपको ये समझ आ गया होगा पर्सनल हॉटस्पॉट्स कैसे काम करता है। मुझे उम्मीद है कि गाइज वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी अगली और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.